नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। भाई बहन के पवित्र स्नेह के प्रतीक रक्षाबंधन पर्व की सभी देश प्रदेशवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। उज्जैन विश्व प्रसिद्ध श्री महाकालेश्वर मंदिर में गुरुवार रक्षाबंधन पर्व पर तड़के तीन बजे भस्म आरती के दौरान भगवान महाकाल को मस्तक पर रजत का चंद्र अर्पित कर राखी बांधी गई। सबसे पहले अल सुबह मंदिर के कपाट खोले गए। मंत्रोच्चार के साथ जल से भगवान महाकाल को स्नान कराने के पश्चात दूध, दही, घी, शहद, फलों के रस से बने पंचामृत से अभिषेक पूजन किया गया। मंगलवार बुधवार की रात फिर शहर का बड़ा हिस्सा रतजगा करने को विवश हो गया। पश्चिमी इंदौर के ज़्यादातर इलाके जलमग्न हो गए, वह भी सिर्फ चार दशमलव नौ इंच बारिश में। परेशानी यह कि अब ये शहर के लिए हर बार की कहानी बन गई है। बदलाव सिर्फ इतना कि इस बार कुछ जनप्रतिनिधि भी जनता के बीच पहुंचे, उनकी परेशानियां सुनी, लेकिन हद यह कि पूरे दिन इस पर कहीं कोई आपात बैठक नहीं हुई, एक्सपर्ट के साथ विचार मंथन नहीं हुआ, ना ही केंद्र या राज्य सरकार को कोई प्रस्ताव या योजना भेजी गई ताकि शहर को दोबारा ये दिन ये रात न देखना पड़े। इंदौर शहर में बारिश की वजह से सात में से तीन तालाब ओवरफ्लो हो गए। एक तालाब लबालब है, तीन तालाब भी लगभग भर चुके हैं। यशवंत सागर के दो गेट खोलना पड़े। कई इलाकों में घुटनों तक पानी भर गया, सड़कों पर कारें बहती नजर आई। राजधानी के मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में होने वाले पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के समारोह में ऐसा पहली बार होगा जब परेड कमांडर कोई पायलट होंगे। संभव है कि इस बार परेड कमांडर की जिम्मेदारी एसीपी आईपीएस इंदौर मोती और रहमान को ही सौंपी जाए। केंद्रीय जेल रीवा में एक दिन पहले बंदी भाइयों को राखी बांधी गई। जेल अधीक्षक सतीश उपाध्याय ने बताया कि जेल में परिरुद्ध बंदियों को ब्रह्म कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय की बहनों के माध्यम से 300 पुरुष बंदियों और पंचानवे महिला बंदी सहित नौ बच्चों को राखी बांधी गई है। कार्यक्रम में ब्रह्म कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय की बहनें बीके मानसी, बीके उषा किरण, रिचिका, सत्येंद्र भाई ने बंदियों को राखी बांधी। भाई बहन के पवित्र पर्व रक्षाबंधन के अवसर पर महिलाओं के लिए पचपन मेट्रो बसें निःशुल्क संचालित की जाएंगी। महापौर जगत बहादुर सिंह अनु के आग्रह पर शहरी परिवहन सेवा के अंतर्गत ये बसें चलाई जाएंगी, जिसमें माताओं, बहनों एवं मातृ शक्तियों को किसी भी प्रकार का किराया नहीं देना पड़ेगा। पंद्रह अगस्त से पहले जम्मू कश्मीर के राजौरी के परगल में उरी हमले जैसी साजिश नाकाम हो गई। यहाँ कुछ आतंकियों ने बुधवार की देर रात आर्मी कैंप में घुसने की कोशिश की। इसके बाद सुरक्षा बलों ने जवाबी कार्रवाई की, जिसमें दो आतंकी ढेर हो गए।
मध्य प्रदेश के भोपाल और इंदौर में रक्षाबंधन पर महिलाओं को सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। गुरुवार को पूरे दिन महिलाएँ रेड यानी सिटी बसों में फ्री में सफ़र कर सकेंगी। भोपाल में कुल दो सौ तिहत्तर बसों से महिलाएँ कहीं भी आना जाना करेंगी तो उन्हें एक भी रुपया नहीं देना पड़ेगा। सुरक्षा के लिए बसों में कैमरे और ट्रैकिंग सिस्टम लगे हैं। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 108 नए केस आए हैं, वहीं 220 मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश प्रदेश में कुल एक्टिव केस एक हज़ार एक सौ इकतीस, संक्रमण दर दो दशमलव सत्तावन प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव साठ प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।